एक बहुत गरीब किसान था, वह अपनी बेटी के साथ एक छोटी सी जोपली में रहता था, उसके पास खेती करने के लिए इतनी कम जमीन थी कि उसकी फसल को बेच कर उसे बिलकुल थोड़े से रुपे मिलते थे, उन रुपे उसे वे लोग ठीक से खाना भी नहीं खा पाते वह राजा के पास अपनी समस्या लेकर गया, राजा दयालू था, उन्होंने किसान को अपनी zemίν में से कुछ जमीन दे दी, खेती करने के लिए, उन्होंने कहा ये जमीन तो हमारी ही रहेगी, लेकिन उसपर उपने वाली फसल तुम्हारी होगी, किसान ने राजा को बहुत बहुत धन्यवाद दिया, एक दिन वो खेट की जुताई कर रहा था, तभी उसका हल किसी कथोर चीज से टक्राया, उसने वहाँ खोद कर देखा तो उसे सोने की एक ओखली मिली, किसान इमानदार था, उसने अपनी बेटी से कहा, हमें यह ओखली राजा के खेट से मिली है, ज जदी राजा ने आपसे इसकी सोने की मूसल भी मांगी तो आप क्या करेंगे, आप इस ओखली को अपने ही पास रखिये, लेकिन किसान को ये बात ठीक नहीं लगी, वह बोला, जो चीज हमें मिली ही नहीं, उसे मांगने का कोई अधिकार नहीं है, वह राजा के पास ओखली कहां से ला कर देता, नतीजा ये हुआ कि किसान को जेल में डाल दिया गया, जेल में न उसे धंग से खाना मिलता था, न पानी, किसान को ऐसी गलती की सजा दी गई थी, जो उसने की ही नहीं थी, वह खाय पिये बिना निधाल हो गया, लेटे लेटे वह रोता रहता था और क तब किसान ने राजा को पूरी बात बताए, राजा को अपनी गलती का अहसास हुआ, किसान को तुरंट छोड़ दिया गया, किसान की बेटी को राजा ने दर्बार में बुलाया, उससे बाती करने के बाद राजा को पता चल गया कि वह कितनी बुद्धिमान है, किसान की सच्चाई की हुई इसे ही अच्छे अच्छे कहानी को सुनने के लिए हमारे ये टू जैक कहानी चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद